नमस्कार विद्यार्थियों, आज का हमारा टॉपिक रहेगा राजनयिक प्रतिनिधियों की उन्मुक्तियाँ एवं विशेषाधिकार। तो राजनयिक प्रतिनिधि जिसके बारे में मैंने बताया था कि एक राज्य के द्वारा दूसरे राज्य में भेजा जाने वाला वो प्रतिनिधि जो दोनों राष्ट्रों के बीच में मध्यस्थता करते हुए शांति और अच्छे संबंध बनाए रखने के प्रयास करता है और इसके अलावा बहुत अधिक और भी कार्य करता है। तो उनकी उन्मुक्तियों एवं विशेषाधिकार के आधार के पीछे दो मत प्रचलन में है। पहला है बाह्य प्रादेशिकता का सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार राजनयिकों को कुछ उन्मुक्तियाँ और विशेषाधिकार इस कारण प्राप्त होते हैं क्योंकि उन्हें राज्य के क्षेत्राधिकार के बाहर माना जाता है। अतः कुछ विधिशास्त्रियों के अनुसार राजनयिक प्रतिनिधियों की उन्मुक्तियों तथा विशेषाधिकारों को इस सिद्धांत के आधार पर उचित बताया जाता है। आजकल बाह्य प्रादेशिकता के सिद्धांत को उचित एवं तर्कसंगत नहीं माना जाता। ओपनहाइम और फेनविक जैसे विधिशास्त्रियों ने इसकी आलोचना की है, क्योंकि ओपनहाइम ने ये कहा कि बाह्य प्रादेशिकता का सिद्धांत उचित नहीं है और इसी का समर्थन करते हुए फेनविक ने कहा कि इस सिद्धांत को राजनयिक प्रतिनिधियों की उन्मुक्तियों तथा विशेषाधिकारों का आधार नहीं माना जा सकता। ऑस्ट्रेलिया के उच्चतम न्यायालय ने अपने 1971 के एक्सपार्ट पेट्राल्फ 1971 केस में बाह्य प्रादेशिकता के सिद्धांत की कड़ी आलोचना भी की थी। दूसरा सिद्धांत है कार्यात्मक सिद्धांत। राजनयिक प्रतिनिधियों को उन्मुक्तियां तथा विशेषाधिकार इसलिए प्रदान किए जाते हैं कि वे कुछ विशेष कार्य संपादित करते हैं। इन उन्मुक्तियों तथा विशेषाधिकारों की अनुपस्थिति में उनके लिए इन कार्यों को संपादित करना संभव नहीं होगा और यही तर्क कार्यात्मक सिद्धांत का सार भी है। वर्तमान में इसे सही आधार माना गया है। तो इस तरह से हम राजनयिक प्रतिनिधि जिस प्रकार के कर्तव्यों का पालन करते हैं उन्हें उन्हें सुचारू रूप से करने के लिए यह आवश्यक है कि उन्हें कुछ उन्मुक्तियाँ और विशेषाधिकार प्रदान किए जाएं। तो राजनयिकों के विशेषाधिकार की आवश्यकता क्यों है, इसके पीछे भी कई कारण हैं। कूटनीतिक प्रतिनिधियों को वैसे तो अनेक विशेषाधिकार एवं उन्मुक्तियाँ सौंपी जाती हैं ताकि वे अपने दायित्वों को पूरा कर सके। ये विशेषाधिकार परंपरागत एवं अभिसमयात्मक कानूनों पर आधारित होते हैं। पुराने समय से ही कूटनीतिक प्रतिनिधियों के पद को पवित्र माना जाता है और प्राचीन यूनान के लोग राजदूत पर किए गए आघात को गंभीर प्रकृति का मानते थे।
राजदूतों को तब तक विशेषाधिकार नहीं सौंपे जाते जब तक वे उन दायित्वों का निर्वाह करने में असमर्थ रहते हैं जिसके लिए उन्हें भेजा गया है। उनके स्वतंत्र कार्य संचालन के लिए यह आवश्यक है कि उन्हें अपना पत्र व्यवहार गुप्त रखने की सुविधा हो तथा उन पर किसी का भय तथा दबाव प्रयुक्त न किया जाए। इसमें हम कूटनीतिज्ञों के विशेषाधिकारों और उन्मुक्तियों की चर्चा कुछ इस तरह से कर सकते हैं, जैसे व्यक्तिगत अनतिक्रम्यता। कूटनीतिक प्रतिनिधि उतने ही पवित्र माने जाते हैं जितने कि राज्य के अध्यक्ष। अतः उनको अपने शरीर की रक्षा की विशेष सुविधा दी जाती है और ग्रहणकर्ता राज्य से प्रत्येक प्रकार के फौजदारी क्षेत्राधिकार से उन्हें अलग रखा जाता है। यह दूतों का प्राचीनतम विशेषाधिकार है। राजदूत पर किया गया कोई भी अतिक्रमण उसके राज्य पर किया गया अतिक्रमण है जो युद्ध का कारण बन सकता है। कौटिल्य के मतानुसार दूत चांडाल होने पर भी अवध्य है, यानी उनका वध नहीं किया जा सकता। रिपब्लिका बनाम लॉन्ग चैम्प्स के मामले में स्वीकार भी किया गया था कि राजदूत का शरीर पवित्र और अवध्य होता है। राजदूत की हिंसा करने वाला व्यक्ति सारी दुनिया के विरुद्ध अपराध करता है। यूनाइटेड स्टेट्स बनाम बैनर के मामले में भी राजदूतों राजदूतों की सुरक्षा को आवश्यक माना गया है और पेल्ची के मामले में दिए गए निर्णय के अनुसार राजदूत को सब प्रकार की क्षतियों तथा अपकारों से सुरक्षित रखना चाहिए। शत्रु के दूत को भी हानि पहुंचाना अनुचित माना गया है। यदि उत्तेजनावश किसी दूतावास को क्षति पहुंचाई जाती है तो संबंधित राज्य द्वारा इसका मुआवजा दिया जाना चाहिए। तो इस प्रकार से राजदूतों के अवध्य माना गया राजदूतों को और उनको बहुत ही पवित्र पद और स्थान प्रदान किया गया है। हालाँकि आजकल राजदूतों की अवध्यता के नियम के उल्लंघन के मामले भी कई सामने आए हैं, जैसे उन्नीस सौ सड़सठ में साम्यवादी चीन में सांस्कृतिक क्रांति के समय सोवियत संघ, भारत और दूसरे देशों के राजनयिकों के साथ जो व्यवहार किया गया वह उल्लेखनीय ही है, सबको पता है। और जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ में पेकिंग स्थित सोवियत दूतावास को चीनी प्रदर्शनकारियों की भारी भीड़ ने घेर लिया, आने जाने वाले लोगों को परेशान किया और दूतावास में जलती हुई मशालें भी फेंकी गई। तो इस तरह से इसका उल्लंघन भी देखने को हमें मिलता है। हालाँकि राजदूतों के पद की पवित्रता उतनी नहीं रही जितनी कि प्राचीन काल में थी, फिर भी वर्तमान में भी यह ध्यान रखा जाता है कि किसी तरह से भी राजदूतों का अपमान नहीं हो, क्योंकि इससे दौत्य संबंध भंग हो जाते हैं।
दूसरा है राज्य क्षेत्रातीतता। दूतावास भौतिक रूप से इन्हें दूत मानने वाले राज्य के प्रदेश में अवस्थित होते हैं, किंतु अंतर्राष्ट्रीय कानून के अनुसार इन पर उस देश का क्षेत्राधिकार नहीं लागू होता। ये उस राज्य के क्षेत्र में रहते हुए भी उसके कानून और न्यायालयों के अधिकार क्षेत्र से बाहर समझे जाते हैं। विदेशी दूतावास में उसी देश का कानून चलता है जिसका राजदूत वहाँ रहता है। यदि कोई देशीय अपराधी भागकर विदेशी दूतावास में शरण लेता है तो देशीय पुलिस उस अपराधी को पकड़ने के लिए विदेशी दूतावास में बिना राजदूत की आज्ञा के नहीं घुस सकती। देशीय पुलिस अधिकारी राजदूत से उस अपराधी को जो उसके दूतावास में शरण लिए हैं, उसे सौंपने की प्रार्थना कर सकता है। तो डिकिंसन बनाम डेल सोलर के मामले में उक्त तथ्य को स्वीकार भी किया गया था। तो सामान्य तौर पर बाह्य प्रादेशिकता का अर्थ यह है कि राजदूतावास के भवन में कोई भी सरकारी कर्मचारी, पुलिस, गुप्तचर आदि बिना आज्ञा के प्रवेश नहीं कर सकते हैं। राजनयिक कर्मचारियों के व्यक्तिगत आवास की तलाशी नहीं ली जा सकती और अत्यधिक आवश्यक होने पर भी राजनयिक कर्मचारी की आज्ञा प्राप्त किए बिना उसके घर में प्रवेश करना निषिद्ध है। यदि कोई राजनयिक कर्मचारी इस सुविधा का दुरुपयोग करता है तो संबंधित सरकार उसे भेजने वाले राज्य के साथ संपर्क कर कार्रवाई करने का अधिकार भी रखती है। तो दूतावास ऐसे अपराधियों को जिनके खिलाफ दीवानी या फौजदारी मुकदमे चल रहे हों, अपने यहाँ शरण नहीं दे सकते। फिर है निवास स्थान की उन्मुक्ति। राजदूत को निवास स्थान संबंधी उन्मुक्तियाँ भी प्रदान की जाती है। उनके निवास स्थान या दूतावास को राज्य के क्षेत्राधिकार के बाहर माना जाता है। राज्य की पुलिस, न्याय विभाग का कोई कर्मचारी इसमें प्रवेश नहीं कर सकता, जैसा कि मैंने बताया आपको अभी। यदि इस क्षेत्र में कोई अपराधी आ जाता है तो उसे राज्य के अधिकारियों को सौंपना दूतावास का कर्तव्य है। राजनयिक की विशेष अनुमति के बाद ही दूतावास के क्षेत्र में ग्रहणकर्ता राज्य का प्रशासन एवं क्षेत्राधिकार लागू हो सकेगा। फिर है फौजदारी क्षेत्राधिकार से उन्मुक्ति। राजनयिकों की सुरक्षा के लिए किए गए विशेष प्रावधानों के अतिरिक्त उनको राज्य के फौजदारी क्षेत्राधिकार से भी पूर्ण उन्मुक्ति प्रदान की जाती है। कानून और व्यवस्था के विपरीत अपराध के लिए उनको किसी स्थिति में बंदी नहीं बनाया जा सकता और पुलिस द्वारा इनको पकड़कर मुकदमा भी नहीं चलाया जा सकता। तो दूतों से ये आशा की जाती है कि वे ऐसे अपराध नहीं करेंगे तथा स्वेच्छा से राज्य के राष्ट्रीय कानूनों का पालन करेंगे। ऐसा न करने पर प्रेषक राज्य से उनको वापस बुलाने और अपने देश में दंड देने की भी मांग की जा सकती है।
फिर है दीवानी क्षेत्राधिकार से उन्मुक्ति। राजदूत जिस देश में नियुक्त किया जाता है और जब तक वह राजदूत के पद पर रहता है, तब तक वह सब प्रकार के दीवानी मुकदमों से मुक्त रहता है और उसके कार्यकाल में उस पर दीवानी मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। सन 1708 में ब्रिटेन में एक कानून पारित किया गया था, जिसके अनुसार किसी भी व्यक्ति द्वारा राजदूत पर किसी भी प्रकार का कानूनी मुकदमा घोर दंडनीय अपराध घोषित किया गया था। संयुक्त राज्य अमेरिका में भी इस प्रकार का कानून पारित किया गया था कि जो कोई राजदूत के विरुद्ध इस प्रकार की कार्रवाई करेगा, वह अंतर्राष्ट्रीय विधि का उल्लंघन करेगा और राष्ट्रीय शांति में हस्तक्षेप करेगा। तो इस तरह से बहुत सारे उदाहरण हमें देखने को मिलता है। सन 1961 के वियना अभिसमय ने राजदूतों के दीवानी क्षेत्राधिकार से उन्मुक्ति के संबंध में तीन अपवाद माने। पहला, व्यक्तिगत अचल संपत्ति के मामले जो दूत मंडल का कार्य करने के लिए न रखी गई हो। दूसरा, किसी एक ऐसी संपत्ति के उत्तराधिकार के मामले में जिसमें दूत का संबंध व्यक्तिगत रूप से ना हो या व्यक्तिगत रूप से हो, सॉरी, ऐसे मामलों जिनमें दूत ने व्यक्तिगत व्यवसाय का कार्य किया हो। तो इस तरह से दीवानी क्षेत्राधिकार से उन्मुक्ति के लिए कुछ तीन अपवाद भी माने गए हैं। इस परिस्थिति में जिनके बारे में मैंने अभी बताया, तीनों परिस्थितियाँ संपत्ति को लेकर जो व्यक्तिगत मामला है उसका, उसके मामले में वो दीवानी क्षेत्राधिकार से उन्मुक्त नहीं है, ये तीन अपवाद रखे गए हैं। फिर है गवाही देने के लिए या गवाही देने के कार्य से मुक्ति। राजदूत को किसी मामले में गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। वे किसी भी प्रशासनिक या दीवानी या फौजदानी, फौजदारी न्यायालय में साक्ष्य देने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता है। न ही उसकी इच्छा के विरुद्ध कोई अधिकारी घर जाकर उसकी गवाही ले सकता है। यदि वह स्वयं गवाही देने के लिए राजी हो तो न्यायालय उसके प्रमाण का लाभ उठा सकते हैं। अठारह सौ इक्यासी में अमेरिकी राष्ट्रपति गारफील्ड की हत्या के समय वेनेजुएला का राजदूत क्वांचो वहाँ उपस्थित था। वह अपनी सरकार की अनुमति से गवाह बन गया। राजदूत को अधिकार है कि वह गवाही बनने की प्रार्थना को ठुकरा दे। इस तरह से पुलिस से भी मुक्ति उन्हें विशेषाधिकार के रूप में मिली हुई है। पुलिस के आदेश तथा नियमन राजदूत पर बाध्यकारी नहीं होते हैं। दूसरी ओर यह भी व्यवस्था है कि जिन विषयों को पुलिस द्वारा नियमित किया जाता है, उन पर राजदूत को मनमानी का अधिकार भी नहीं होता। तो यह आशा की जाती है पुलिस की पुलिस की उन सभी आज्ञाओं एवं नियमों का <clears throat> वह पालन करेगा जो उसके कर्तव्य के मार्ग में रोड़ा नहीं बनते।
ऐसा न करने पर राजदूत को दंडित नहीं किया जा सकता, किंतु इसे भेजने वाली सरकार से वापस बुलाने की प्रार्थना की जा सकती है। इसी तरह से उन्हें करों से मुक्ति भी प्राप्त है। स्थानीय सरकार द्वारा राजदूत पर आयकर या दूसरे प्रत्यक्ष कर नहीं लगाए जा सकते। मकान, बिजली, सफ़ाई, नल आदि उपयोगी सेवाओं का मूल्य उससे लिया जा सकता है, किंतु सौजन्यवश अनेक देशों में ये कर भी नहीं लिए जाते हैं। चुंगी तथा तटकर के संबंध में अंतर्राष्ट्रीय कानून राजनयिकों को उन्मुक्ति प्रदान नहीं करता है। व्यवहार में सौजन्यवश अनेक राज्यों के राष्ट्रीय कानून में एक सीमा तक राजनयिकों के व्यक्तिगत उपयोग की वस्तुओं को तटकर से मुक्त रखा गया है। फिर है धार्मिक अधिकार। राजदूत को धर्म के क्षेत्र में यह स्वतंत्रता दी जाती है कि वह अपने विश्वास के अनुसार पूजा और उपासना कर सके। उसका धर्म स्थानीय धर्म और विश्वास से भिन्न हो सकता है। अपनी उपासना के लिए वह मंदिर, गिरजाघर, मस्जिद आदि का निर्माण भी करा सकता है। फिर है पत्र व्यवहार की स्वतंत्रता। राजदूत अपना कार्य सुचारू रूप से संपन्न करा सके, इसके लिए उसे अपनी सरकार के साथ पत्र व्यवहार की स्वतंत्रता प्रदान की जाती है। उसके पत्र व्यवहार, तारों, संदेशों, कूटनीतिक थैलों आदि का स्थानीय सरकार द्वारा निरीक्षण नहीं किया जाएगा। आमतौर से राजदूतों के सामान की तलाशी नहीं ली जा सकती है, किंतु यदि राजदूत अपने इस विशेषाधिकार का दुरुपयोग करते हुए अपनी अटैची या सूटकेस आदि में तस्करी का कोई सामान लाते हैं तो उनकी तलाशी ली जा सकती है। सामान जब्त भी किया जा सकता है, किंतु उस सामान को लाने के लिए प्राय राजदूतों पर अन्य नागरिकों की भांति कोई अभियोजन नहीं चलाया जा सकता। राजदूतों के नौकर चाकरों के लिए भी उन्मुक्तियों की व्यवस्था है। जो उन्मुक्तियाँ विदेशी दूतावास के अधिकारियों को प्राप्त है, वे ही उनके नौकर चाकरों को भी प्राप्त है। जो लोग सरकारी तौर पर दूतावास में नौकर चाकर के पदों पर नियुक्त होते हैं, उन्हें वे भी उन्मुक्तियाँ और विशेषाधिकार प्राप्त है जो एक राजदूत को प्राप्त होते हैं। ये राजदूत पर निर्भर है कि जितने भी उससे संबंधी अथवा रिश्तेदार हैं और जो उसके साथ रहते हैं, उन सबको राजदूत के समान दीवानी और फौजदारी के न्याय क्षेत्र से उन्मुक्तियाँ प्राप्त हैं। फिर है तीसरे राज्यों के संबंध में अधिकार। राजदूतों को तीसरे राज्यों में होकर निर्दोष यात्रा का अधिकार है। निर्दोष गमन किसे समझा जाना चाहिए, इसका निर्णय तीसरे राज्य द्वारा किया जाएगा। तृतीय राज्य में राजदूत के जाने की आवश्यकता कई कारणों से हो सकती है। जैसे हो सकता है कि ग्रहणकर्ता राज्य तक पहुँचने के लिए उसे तृतीय राज्य से होकर गुजरना पड़े। यदि राजदूत युद्धकारी राज्य में है, जिस पर अन्य राज्य द्वारा सैनिक अधिकार कर लिया जाए तो भी वह जा सकता है। तो निर्दोष गमन के अधिकार के अनुसार राजदूत तीसरे राज्य में केवल उतना ही रुक सकता है जितना कि रास्ते में गुजरने के लिए आवश्यक है। तो राजदूत को भेजने वाले या ग्रहण करने वाले राज्य के साथ युद्ध की स्थिति में तीसरा राज्य उसे गमन का अधिकार नहीं देता। यदि वह युद्धकारी राज्य से होकर गुजरता है तो उसे रोक लिया जाता है और युद्धबंदी भी समझा जाता है। तो इस तरह से राजदूतों को कई विशेषाधिकार और उन्मुक्तियाँ प्रदान की गई है। धन्यवाद।